डेमी मूर और ब्रूस विलिस परफेक्ट कपल थे। उनके पास सब कुछ था, शोहरत, दौलत और एक दूसरे के लिए गहरा प्यार जो खुद समय को पार करता हुआ प्रतीत होता था। वे अविभाज्य थे और उनके प्रशंसकों ने उन्हें सराहा। लेकिन उनकी संपूर्ण दुनिया उल्टी होने वाली थी। एक दिन दुनिया के एक सुदूर हिस्से में एक रोमांटिक छुट्टी पर वे एक अजीब कलाकृति पर ठोकर खा गए, एक चमकता हुआ क्रिस्टल जो ऊर्जा से स्पंदित लग रहा था। बिना सोचे समझे उन दोनों ने क्रिस्टल को छुआ और अचानक सब कुछ बदल गया। उन्हें एक अजीब पराई दुनिया में ले जाया गया, एक ऐसी जगह जिसकी उन्होंने कभी कल्पना भी नहीं की थी। जैसे ही उन्होंने इस नई दुनिया की खोज की, उन्हें जल्द ही एहसास हुआ कि वे अकेले नहीं थे। यहाँ अन्य लोग भी थे, अविश्वसनीय शक्ति और बुद्धि के प्राणी। उन्होंने डेमी और ब्रूस का स्वागत किया, यह समझाते हुए कि क्रिस्टल उन्हें एक कारण से यहाँ लाए थे। एलियंस ने उन्हें अविश्वसनीय दृश्य और आवाज़ें दिखाईं और उन्हें उनके बेतहाशा सपनों से परे की चीजें सिखाईं। लेकिन जैसे-जैसे समय बीतता गया, डेमी और ब्रूस ने यह नोटिस करना शुरू किया कि कुछ ठीक नहीं था। यहाँ एक अंधेरा था, एक द्वेष जो सतह के ठीक नीचे दुबका हुआ लग रहा था। एलियंस ने समझाया कि वे एक शक्तिशाली दुश्मन के साथ युद्ध में थे, जिसने ब्रह्मांड में सभी जीवन को नष्ट करने की मांग की थी। वे युगों से यह युद्ध लड़ रहे थे और सहयोगी दलों के लिए बेताब थे। डेमी और ब्रूस जानते थे कि उन्हें क्या करना है। वे अपने ज्ञान और कौशल का उपयोग एलियंस को अपने दुश्मन को हराने और ब्रह्मांड को विनाश से बचाने में मदद करने के लिए करेंगे। उन्होंने कठिन प्रशिक्षण लिया, नई तकनीकों और रणनीतियों को सीखा और जल्द ही दुर्जेय योद्धा बन गए। जैसे-जैसे युद्ध बढ़ता गया, डेमी और ब्रूस कंधे से कंधा मिलाकर लड़े, उनका प्यार और एक दूसरे के प्रति समर्पण उन्हें आगे बढ़ा रहा था। उन्होंने अविश्वसनीय चुनौतियों और भयानक शत्रुओं का सामना किया, लेकिन वे एक बार भी डगमगाए नहीं। अंत में उनकी बहादुरी और बलिदान ने ब्रह्मांड को बचा लिया और उन्हें एलियंस और उन सभी लोगों द्वारा नायकों के रूप में प्रतिष्ठित किया गया, जिन्हें उन्होंने बचाने में मदद की थी। वे पृथ्वी पर लौट आए, हमेशा के लिए उनके अविश्वसनीय साहस से बदल गए, लेकिन अभी भी गहराई से प्यार करते हैं।
विदेशी दुनिया में उनके समय से उनका बंधन मजबूत हो गया था और वे जानते थे कि कुछ भी उन्हें फिर से अलग नहीं कर सकता। उन्होंने जीवन में एक नया उद्देश्य पाया था, एक बड़ी बुलाहट, और ब्रह्मांड ने उन पर जो कुछ भी फेंका था, वे एक साथ अनंत काल के लिए उनका सामना करेंगे।